इस वीडियो में सबक पॉटरी मेकिंग से मुतालिक मश्क को मुकम्मल किया जाएगा। तो चलिए मिलकर देखते हैं एक्सरसाइज नंबर थ्री। इसमें ये कहा गया है कि read the text and complete the sentences, यानी जो मजमून हमने पढ़ा है उसे दोबारा पढ़ के हमने जुमले मुकम्मल करने हैं। To show how Uncle Juman and his family made pottery. और इन जुमलों की मदद से क्या बताया जाएगा कि किस तरह से अंकल जुमन जो थे और उनके जो ख़ानदान के लोग हैं उन्होंने वो मिलकर मिट्टी के बर्तन बनाते थे। यहाँ एक एग्जाम्पल दी गई है, जैसे कि फर्स्ट यानी सबसे पहले Alam brought some clay on the donkey. Alam जो है वो आ, कुछ चिकनी मिट्टी जो है उसे गधे पर लाद कर लाता है। अब इससे आगे के जो जुमले हैं वो मुकम्मल करने हैं। Then Uncle Juman made some, तो अब हमने इस जुमले को मुकम्मल करना है जो कि इस तरह से शुरू हो रहा है कि फिर अंकल जुमन जो है वो कुछ आ, क्या बनाते हैं। तो चलिए इस मजमून की मदद से इस जुमले को मुकम्मल करते हैं। इस मजमून में अंकल जुमन ये बता रहे थे कि आलम जो है वो क्या लेकर आ रहा है, क्ले यानी कि चिकनी मिट्टी लेकर आ रहा है। और फिर उन्होंने ये बताया कि tomorrow I will make some paste from the clay and then your aunt will make some pots, vases and toys. यानी उन्होंने ये बताया कि वो फिर उस चिकनी जो क्ले है उससे क्या बनाएंगे, पेस्ट बनाएंगे, जिसकी मदद से फिर बाद में मुख्तलिफ चीज़ें बनाई जाएंगी। तो लिहाजा अब हम इस जुमले को इस तरह से मुकम्मल करेंगे कि फिर अंकल जुम्मन जो थे उन्होंने जो वो चिकनी मिट्टी थी यानी क्ले उससे पेस्ट बनाई, यानी उसमें पानी मिलाकर उसको नरम जब करते हैं तो वो पेस्ट सा जो बन जाता है, और फिर उसकी मदद से आसानी के साथ मिट्टी के जो बर्तन हैं वो बनाए जाते हैं। तो अब लिहाजा इस जुमले को हम किस तरह से मुकम्मल करेंगे, इस बात को English में किस तरह से कहेंगे, then Uncle Juman made some paste from the clay और फिर फुल स्टॉप। तो ये जुमला मुकम्मल हो गया। Then Uncle Juman made some paste from the clay. अगला जुमला देखते हैं, number two, next Aunt Saduri shape the. तो अब हमने बताना है कि उसके बाद फिर जो आंटी सदूरी हैं वो क्या करती हैं, वो जो वो किस चीज़ को शक्ल देती हैं, पॉट्स, वाजेज और टॉयज़ को। लेकिन जैसे कि अगला जो जुमला है उसमें सिर्फ पॉट्स का जिक्र है, तो यहाँ भी हम सिर्फ पॉट्स के मुतालिक ही बता देते हैं, जैसे कि मजमून के शुरू में बताया गया था।
कि I saw Aunt Suduri shaping was shaping a pot on a wheel. तो इसी बात को थोड़ा सा तब्दील करके इस तरह से कह सकते हैं कि next Aunt Suduri shaped the pot on the wheel, यानी फिर आंटी सुदूरी जो है उन्होंने पहिए के ऊपर रखकर एक जो मिट्टी का बर्तन था उसे शक्ल दी, यानी एक मिट्टी का बर्तन बनाया। अब आगे पढ़ते हैं अगला जुमला number three, after that she put the pots in the, उसके बाद उन्होंने उन बर्तनों को कहाँ रखा? तो इस मजमून के पहले पैराग्राफ में हमें ये हमने पढ़ा था कि after making each pot she put it out in the sun to dry. तो लिहाजा इस जुमले को हम इस तरह से आसानी से मुकम्मल कर सकते हैं कि after that she put the pots in the sun to dry, यानी फिर उसके बाद उन्होंने मिट्टी के उन बर्तनों को सूखने के लिए धूप में रखा। अगला जुमला देखते हैं number four, then Sara made some, तो फिर सारा ने क्या बनाया उन पर? तो मजमून में हमने पढ़ा था, राजा ने बताया था कि my cousin Sara was sitting under the neem tree nearby, she was making patterns on a bowl with a pointed bone. तो लिहाजा इस जुमले को हम इस तरह से मुकम्मल कर सकते हैं कि then Sara made some patterns on the pots with a pointed bone, यानी फिर सारा ने उन मिट्टी के बर्तनों पर एक नोकीली हड्डी की मदद से फूल बूटे बनाए। अगला जुमला number five, after that Sole coloured, उसके बाद सोले ने रंग किया, तो किसको रंग किया? गो के इस मजमून में हमें ये बताया गया था कि सोले जो है वो गुलदानों को रंग कर रहा था, यानी वाज को, लेकिन यहाँ पर चूँकि पॉट्स की बात हो रही है, उनकी एक दिन की जो रूटीन रूटीन है उसको बताने के लिए, तो एक तरह से हम यहाँ पर इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कहेंगे कि after that Sole coloured the pots, यानी उसके बाद सोले ने उन बर्तनों को रंग किया। और अब आखिरी जुमला, फाइनली अंकल जुम्मन पुट, बिलाखिर अंकल जुम्मन जो थे उन्होंने क्या किया? इस बात को कंफर्म करने के लिए हम एक मरतबा फिर मजमून की से मदद लेते हैं। इसमें ये बताया गया था कि सबसे आखिर में जब बर्तन बन जाते हैं तो क्या किया जाता है, बर्तनों को एक किल्न यानी भट्टी में रख दिया जाता है जिसमें आग लगी होती है और वहाँ पर वो पकने लगती, उनको पकने के लिए छोड़ दिया जाता है तीन दिन के लिए। जैसे कि यहाँ अंकल जुम्मन ने बताया कि the pots are baking inside, they will bake for three days. तो अंकल जुम्मन उन्हें किस जगह पर रखते हैं? उन्हें किल्न में रखते हैं, किल्न यानी भट्टी। लिहाजा इस जुमले को हम इस तरह से मुकम्मल कर सकते हैं कि finally Uncle Jumman put the pots in the kiln to bake for three days.
यानी आखिर में अंकल जुम्मन जो है उन बर्तनों को भट्टी में रखते हैं तीन दिन के लिए पकने के लिए। तो इस तरह से ये एक्सरसाइज जो है वो मुकम्मल हो चुकी है कि जिसमें ये बताया गया है कि किस तरह से अंकल जुम्मन और उनके जो ख़ानदान के लोग हैं वो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं। चलिए अब देखते हैं exercise four. Complete the sentences given below. नीचे दिए गए जुमलों को मुकम्मल करना है। Remember to use the capital letter. शुरू करते वक्त जुमले को कैपिटल लेटर से शुरू करना है। At the beginning of the sentence, जुमले के शुरू में। And the article a और एन बिफोर अ नाउन। और ये भी याद रखना है कि ये जो आर्टिकल अ या एन है इसका किसी भी नाउन यानी जगह, शख्स या चीज़ वगैरह के नाम से पहले इस्तेमाल करना है जहाँ इसकी ज़रूरत हो। तो अब हम देखते हैं what things are needed to do the following, यानी कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है ये नीचे दिए गए जो काम बताए गए हैं उनको करने के लिए। जैसे कि पहली मिसाल यहाँ पे दी गई है, clay is needed to make the paste, यानी पेस्ट बनाने के लिए क्ले की ज़रूरत होती है। इसी तरह अगला जुमला देखते हैं, blank is needed to bring the clay. तो किस चीज़ की ज़रूरत होती है क्ले को लाने के लिए? इसके मुतालिक हमने जाना था कि डोंकी या गधे का इस्तेमाल किया जाता है क्ले को लाने के लिए। तो इस बात को इस तरह से लिखेंगे, a donkey is needed to bring the clay, यानी एक गधे की ज़रूरत होती है क्ले को या वो चिकनी मिट्टी जो है उसको लाने के लिए। अगला जुमला देखते हैं number two, blank is needed to shape the pots. वो क्या चीज़ होती है कि जिसकी मदद से जो बर्तन है उनको शक्ल दी जाती है। जैसा कि हमने इस मजमून के शुरू में जाना था कि एक जो पहिया है, व्हील, जो कि घूम रहा होता है, उसकी मदद से शक्ल दी जाती है बर्तनों को। तो लिहाजा हम यहाँ लिखेंगे a moving wheel is needed to shape the pots. अगला जुमला, ब्लैंक टू ड्रॉ पैटर्न्स, यानी blank is needed to draw patterns, वो क्या चीज़ है जिसकी मदद से फूल बूटे वगैरह बर्तनों पर बनाए जाते हैं। तो मजमून में बताया गया था कि एक पॉइंटेड बोन या नुकीली हड्डी की मदद से सारा बर्तनों पर फूल बूटे बनाती है। तो यहाँ आएगा a pointed bone is needed to draw patterns. अगला जुमला, blank is needed to colour the vases. गुलदानों को रंग करने के लिए क्या चाहिए होगा? यकीनन इसके लिए हमें रंग चाहिए होता है या पेंट। तो ये हो जाएगा paint is needed to colour the vases. अगला जुमला, blank is needed to bake the pots. तो वो क्या चीज़ है जिसकी मदद से बर्तनों को पकाया जाता है? तो हमने ये जाना था कि किल्न या भट्टी जो है उसमें बर्तनों को रखकर पकाया जाता है। तो ये हो जाएगा a kiln is needed to bake the pots, यानी एक भट्टी की ज़रूरत होती है बर्तनों को पकाने के लिए। तो यहाँ आपने नोट किया कि तमाम जो जुमले हैं ज़्यादातर अ से शुरू हो रहे हैं क्योंकि इसमें अ के बाद जिस नाउन यानी जिस नाम का इस्तेमाल हुआ है जिस चीज़ का, वो उसको गिना जा सकता है, तादाद में वो एक है और चूँकि उसका जो लफ्ज़ वो नाम है उसके शुरू में एक कॉन्सोनेंट आ रहा है यानी वावल नहीं आ रहा, लिहाजा उसके उससे पहले अ का इस्तेमाल किया गया है। यानी अगर यहाँ कोई ऐसा लफ्ज़ होता जो कि vowel A E I O U यानी उनमें से किसी एक लेटर से या उस आवाज़ से शुरू हो रहा होता तो फिर यहाँ पर अ के बजाय एन का इस्तेमाल होता। लेकिन चूँकि ऐसा नहीं है लिहाजा यहाँ अ का इस्तेमाल किया गया है। लेकिन एक जुमला जो है यहाँ पर अ या एन का इस्तेमाल नहीं किया गया क्योंकि यहाँ पर जिस चीज़ का जिक्र हो रहा है जैसे पेंट, उसे गिना नहीं जा सकता, लिहाजा इससे पहले अ या एन का इस्तेमाल नहीं होगा। वीडियो मुकम्मल हो चुकी है।